Good afternoon dear students. ये पार्ट सेकंड है आपकी moral story heaven and hell का। तो पार्ट फर्स्ट में हमने पढ़ा औरत जाती है उस बाबा के पास जो एक सेंट होता है और ये जन्नत और जहन्नुम में मरने से पहले देखना चाहती है दोनों में फ़र्क क्या है। तो ये बाबा इसको सबसे पहले जहन्नुम में लेके जाता है और वहाँ पहुँचते ही ये औरत जो है हैरान रहती है क्योंकि ये बड़ा सा डाइनिंग हॉल, इनॉर्मस यानी कि बहुत बड़ा डाइनिंग हॉल दिखती है और काफ़ी डिज़ाइनर पिल, पिलर्स देखती है और फानूस देखती है, बहुत ही खूबसूरत चैंडलियर्स देखती है जो हर टेबल पे डेकोरेट किए होते हैं और माहौल जो है काफ़ी खुश मिजाज नज़र आता है। Are you sure this is hell? Everything look so nice, the woman gasped. Woman कहती है, ये औरत कहती है कि आप पूरे यकीन के साथ कह सकते हो कि ये जहन्नुम है क्योंकि यहाँ पे हर एक चीज़ बहुत ही खूबसूरत नज़र आ रही है। गैस्पेड का मतलब होता है किसी जब किसी सिचुएशन पे जब हम बहुत ज़्यादा हैरान होते हैं तो उसके बाद जब हम अ, मतलब रिप्लाई करते हैं हैरानगी में जब हम रिएक्ट करते हैं। गैस्पेड मतलब हाँपना। Do remember what I had told you before came here? Things are not always as they seem, the saint replied. Now take a closer look. उस पे सेंट इसको वापस रिप्लाई करता है, क्या आपको अ, याद नहीं मैंने आपको क्या बोला था कि हर कोई चीज़ वैसी नहीं है जैसी आपको नज़र आएगी। मैंने आपको बोला था यहाँ आने से पहले कि आप हर किसी चीज़ पे बिलीव नहीं करना, जो आप देखोगे उसको आप सच नहीं मानना। Now take a closer look. अब हम नज़दीक से इस सिचुएशन को देखेंगे। The old woman went near the diners and noticed that the people who were seated around the tables were gaunt and frail. जब भी जब ये औरत इन डिनर्स के पास जो ये और जो ये लोग होते हैं डाइनिंग टेबल पे बैठे होते हैं डिनर करने के लिए, खाना खाने के लिए, जब ये उनके पास पहुंचती है तो इसको नज़र आता है कि ये लोग काफ़ी कमज़ोर, फ्राइल मतलब कमज़ोर और गॉन्ट मतलब मरियल, जैसा लगता है इनको कोई बीमारी है और उस बीमारी की वजह से काफ़ी वीक नज़र आ रहे थे। Their faces were wrinkled and filled with sorrow. उनके चेहरे काफ़ी झुर्रियों से भरे पड़े नज़र आ रहे थे और उनके अ, माथे पे और उनके चेहरे पे गम नज़र आ रहा था। Along with this, इसके साथ साथ she also noticed that the spoons they had held were almost three feet long. जो इनके हाथ में, इन लोगों के हाथ में जो खाना खाना चाहते थे, उनके हाथ में जो स्पून्स थे वो तीन फुट लॉन्ग थे, तीन फुट लंबे थे। This was strange, ये कुछ अजीब ही था। As the people could reach the food but they couldn't put it in their mouths. ये लोग आराम से दूर से ही खाना ला सकते थे लेकिन अपने मुंह में ये खाना नहीं डाल सकते थे। Therefore all the plates kept there were empty. तो इसकी वजह से वहाँ पे जो प्लेट्स थे जिस जिनमें ये खाना रख के खा सकते थे वो एम्प्टी थे, वो खाली थे। It was now that she comprehended the real problem. He heard the moans and cries of the people sitting there and could feel the hopelessness of the situation. अब इस औरत को पूरा माजरा समझ में आया। कॉम्प्रहेंड का मतलब पूरी तरीके से इसने रियल प्रॉब्लम को, असली जो वहाँ पे प्रॉब्लम थी उसको समझा। ये लोग जो है उनके मोन्स, उनके गम में आवाज़, गम की आवाज़ें और उनके चीखने चिल्लाने की आवाज़ इसको सुनाई दे रही थी और इसको and could feel the hopelessness of the situation और इसको समझ में आ गया, ये महसूस कर सकती थी इनकी नाउम्मीदी और ख़राब खस्ता हालात। तो old woman was genuinely moved. ये जो बूढ़ी औरत थी ये हकीकी तौर पे गमज़दा हो गई। She requested the saint to take her away as she could no longer see the misery of those people. She said, Sir, kindly let me see heaven now. अब ये काफ़ी परेशान हो गई इन लोगों की हालात देख के और इसने रिक्वेस्ट की उस बाबा को कि मुझे यहाँ से बहुत जल्दी ले जाए क्योंकि मैं इन लोगों की माइजरी, इनके दुख और तकलीफ़ें नहीं देख सकती, मैं नहीं देख सकती इनको ऐसी सिचुएशन में। आप मुझे यहाँ से जल्दी ले जाएं, अब मुझे आप जन्नत में ले जाएं, मैं वो देखना चाहती हूँ। The saint granted her wish and blindfolded her once again. After a while, he removed the blindfold and took her and told her that they were now standing at this entrance of the heaven. अब इसकी विश जो है इस बाबा ने एक्सेप्ट की और फिर से एक बार आंखों पे पट्टी डाली और कहीं ले गया और उस पट्टी को रिमूव किया तो इन्होंने कहाँ पे खुद को पाया? जन्नत के दरवाजे पे। What she saw confused the old lady as everything looked the same as hell. अब इस औरत ने, इस बूढ़ी औरत ने जो भी वहाँ पे देखा काफ़ी हैरान रह गई क्योंकि इसने सेम वैसा ही देखा जैसे जन्नत में था। वैसे ही पकवान थे, वैसा ही डाइनिंग टेबल था, वैसा ही डाइनिंग हॉल था। The carved pillars, the huge dining hall and the lavish variety of dishes, everything was the same. हर कोई चीज़ वैसी नज़र आती थी जैसे जहन्नुम में थी। बड़े बड़े पकवान, लैविश मतलब लैविश मतलब जो बड़े बड़े शाहाना पकवान थे वो नज़र आ रहे थे। ह्यूज डाइनिंग हॉल, बड़ा सा डाइनिंग हॉल नज़र आ रहा था। एंड कार्व्ड पिलर्स, और इसके पिलर्स जो कि तराशे हुए थे, सब कुछ सेम वैसे ही लग रहा था जैसे जहन्नुम में था। When the saint saw her face, he understood that what she was thinking. He repeated his statement yet again, things are not always as they seem. जब इस बाबा ने इस औरत के चेहरे की तरफ देखा तो इसको लगा कि ये क्या सोच रही होगी, और वो क्या सोच रही थी यही कि ये तो सेम वैसा ही लग रहा है जैसे कि जहन्नुम में लोग और जहन्नुम में वो डाइनिंग हॉल, पिलर्स, ठीक है, और लैविश खाने अलग अलग बहुत ही शाहाना पकवान थे। ये तो वैसे ही लग रहा है जैसे कि जहन्नुम में थे। इस बात पे उस बाबा ने फिर से एक बार रिपीट किया that things are not always as they seem चीज़ें हकीकत में वैसी नहीं होती जैसे वो दिखने में होती है। हियरिंग दिस इसको सुनते ही the old woman went near the table to have a closer look ये औरत इस डाइनिंग टेबल के नज़दीक गई इन लोगों को नज़दीक से देखने के लिए। She noticed that the expressions on the people's faces here were different from that of the people she had seen in hell. They looked contented here. They had broad smiles on their faces and the atmosphere was filled with the sound of their laughter, warmth and joy. अभी औरत इस डाइनिंग टेबल के नज़दीक पहुँची तो इसको नज़र आया कि इनके चेहरे पे जो उदासी या खुशी थी, इनके चेहरे <clears throat> की खुशी काफ़ी डिफरेंस थी, इनके एक्सप्रेशंस, इनके चेहरे के हालात काफ़ी डिफरेंट थे उन लोगों से जो कि जहन्नुम में रहते थे। जहन्नुम में रहने वाले लोग जो कि डाइनिंग टेबल पे खाना खाने की कोशिश कर रहे थे, उनके चेहरे रिंकल से भरे हुए थे, झुर्रियों से भरे थे और उनके चेहरे पे गम और दुख दूर से ही नज़र आता था। लेकिन यहाँ पे जो चेहरे थे वो काफ़ी कॉन्टेंटेड, काफ़ी पुरसुकून नज़र आ रहे थे। ये स्माइल कर रहे थे ज़ोर ज़ोर से। यहाँ का माहौल भी काफ़ी ज़्यादा पुरसुकून नज़र आ रहा था। The woman was really pleased to see all this. She noticed that the people in heaven were using the three foot long spoons to feed each other. Hence no one was starving. और इस ये औरत जो है ये देख के हैरान रह गई कि अब इसको सच्ची में फ़र्क नज़र आया। जहन्नुम में भी वैसा ही था, वैसे पकवान थे, लोग खाना खाने की कोशिश कर रहे थे, वहाँ पे सारा माहौल सजाया हुआ था, बैकग्राउंड म्यूज़िक चल रहा था, काफ़ी डिज़ाइंस में वो पिलर्स नज़र आ रहे थे, सजाया हुआ सारा नज़र आ रहा था और सेम हेवन में भी वैसा ही था। और एक बात ये थी कि स्पून्स जो थे वो थ्री फीट लॉन्ग थे हेल में भी और हेवन में भी। लेकिन हेल में वो इस बात पे नाउम्मीद हुए थे कि हम इन स्पून से खाना ला सकते हैं लेकिन खा नहीं सकते। और जन्नत में जो लोग रहते थे उनको भी पता था, उनके पास भी वही स्पून्स थे, उनको भी पता था कि हम खुद खाना नहीं खा सकते थे क्योंकि ये बड़े और ज़्यादा लंबे थे, ये हमारे मुंह तक पहुंच नहीं सकते थे। और इन्होंने क्या किया, ये एक दूसरे को इन्हीं स्पून से फीड करा रहे थे, जिसकी वजह से कोई भूख से नहीं मरा, स्टारवेशन नहीं हुई, किसी की भी मौत भूख से नहीं हुई और कोई भी परेशान नहीं था। The woman smiled. She had understood the real difference between hell and heaven. जो औरत थी ये देख के वो मुस्कुराई और उसको अब सच में आ, असल में उसको रियली में उसको समझ आ गया कि असल डिफरेंस क्या है जन्नत और जहन्नुम में। My dear students, I hope आपको ये मॉरल स्टोरी अच्छे से समझ में आई होगी।
और इसको पढ़ के आपको समझ आया होगा हमें किस चीज़ को वैल्यू देना चाहिए, हमें एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए और टीम वर्क में रह के हमें काम करना चाहिए, जिससे हमारा टाइम बचता है और हमारा काम का जो प्रेशर होता है, जो वर्कलोड होता है वो कम होता है और काफ़ी फ्रूटफुल रिजल्ट्स आते हैं। जैसे कि हमने देखा जहन्नुम में रहने वाले लोगों ने उम्मीद छोड़ दी थी क्योंकि वो अपना काम शेयर नहीं करना चाहते थे, वो टीम वर्क में रह के एक दूसरे की हेल्प नहीं करना चाहते थे। जो जन्नत में लोग रह रहे थे उनके पास भी वही स्पून्स थे, लेकिन उन्होंने खुद नहीं खा सकते थे, लेकिन एक दूसरे को खिलाकर कोई भी भूख से नहीं मरा। पार्ट थर्ड में मैं आपको क्वेश्चंस एंड आंसर्स मैं अपलोड करूँगी, आपको समझाऊँगी अच्छे से। और एक बार फिर से मैं रिपीट करती हूँ कि आपके हाफ ईयरली सिलेबस में जो आपका एग्जामिनेशन हो आ रहा है, अप्रोच कर रहा है, उसका जो सिलेबस है वो है तीन है उसके, the miser and his gold जिसके क्वेश्चंस आंसर्स अपलोड हुए हैं, number two taming of the shrew और उसके क्वेश्चन आंसर सेशन भी अपलोड हुआ है, और ये है HEAVEN AND HELL, उसका ये पार्ट सेकंड है, और पार्ट थर्ड में मैं क्वेश्चंस एंड आंसर्स आपको बताऊंगी।